कोलकाता कैश कांड मामले में आरोपी हाई कोट के अधिवक्ता राजीव कुमार की मुश्किले एक बार फिर से बढ़ सकती है क्योंकि जारखंड हाई कोट से 9 नवंबर को उनको मिली बेल को E.D. सुप्रीम कोट में चुनौती दे सकती है मीडिया रिप्यार्ट के अनुसार E.D. ने इसकी तैयारी कर रही है मताते चले कि अधिवक्ता राजीव कुमार को राशी देकर गिरफ्तार कराने वाले अमित कुमार अगरवाल की SLP पर सुप्रीम कोट में 16 दिसंबर को सुनवाई हुई थी जिसमें अमित अगरवाल को सुप्रीम कोट ने सशर्थ अंतरिम जमानत दी थी सुनवाई के दोरान असिस्टेंट सॉलिसिटर जनरल ने कोट में बताया था कि राजीव कुमार को हाई कोट से मिले बेड ओर्डर को चुनौती दी जा रही है अमित अगरवाल को कैश कांड के मामले में इडी ने गिरफतार किया था इस मामले में जारखंड हाई कोट से 30 नवंबर को अमित अगरवाल की जमानत खारिच हो गई थी जिसके बाद उनकी ओर से सुप्रीम कोट में एसलपी दाखिल की गई थी 16 दिसंबर को सुप्रीम कोट में शर्तों के साथ उन्हें अंतरिम जमानत दी है उन्हें आदेश दिया गया है कि अंतरिम जमानत पर रहने तक वार्ट प्रायल कोट में अपना पासपोर्ट जमा कराएंगे निचली अदालत के आदेश के बिना भारत नहीं चोड़ेंगे एडी द्वारा समन किये जाने पर आमित अगरवाल एडी के आफिस जाएंगे इसके अलावा कोट ने आदेश दिया है कि वे एक मोबाइल नंबर देंगे जिससे उनसे संबंधित आथॉरिटी द्वारा संपर्क सुनिष्चित किया जा सके कि वे कहां है अधिवक्ता राजीव कुमार पर आरोप है कि एक जनहत याचिका से नाम हटाने के नाम पर अमित अगरवाल के साथ एक करोड रुपया में सौदा तै हुआ था राजीव कुमार को अमित अगरवाल द्वारा प्रथम किस्ट के रूप में पचास लाग दिया गया था वही उत पैसे के साथ राजीव कुमार को कुलकाता पुलिस ने गिरफ्तार किया था इडी ने मामले में जाज की और राजीव कुमार वमित अगरवाल को इसमें आरोपी बनाया गया है